नमस्कार दोस्तों, अध्यापक सीधी भर्ती REET मेंस एग्जाम के लिए एनसीईआरटी, आरबीएसई और हिंदी ग्रंथ अकादमी के आधार पर हम देख रहे थे राजस्थान का भूगोल। दोस्तों आज की क्लास क्लास नंबर 21 है, जिसमें हमारा टॉपिक रहेगा राजस्थान के खनिज। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही अच्छा ये टॉपिक रहेगा। एक पर्सन आपको इस टॉपिक से जरूर देखने को मिलेगा। कैसा क्वेश्चन होगा वो भी मैं बता दूंगा आपको साथ में। दोस्तों दो भागों के अंदर संपूर्ण खनिज है, उनके बारे में देखेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान जीके का जो भी पार्ट आपके REET सिलेबस में है, चाहे लेवल प्रथम हो चाहे लेवल द्वितीय हो, दोनों के अंदर जो पार्ट है उसके कंप्लीट नोट्स आपको मिलेंगे Kuchaman Online Classes ऐप पर। मित्रों इतना कहना चाहता हूं, ये नोट्स है, इन नोट्सों को सिर्फ और सिर्फ इन नोट्सों को राजस्थान जीके के लिए आप पढ़ सकते हैं। और जो टेस्ट सीरीज है, जो क्वेश्चनों के क्लासेज आती है हमारी, उनको अटेंड कर लीजिए। इनसे बाहर आपको क्वेश्चन है वो शायद ही मिले दोस्तों। इसलिए सभी मित्रों से यही कहना चाहता हूं कि प्ले स्टोर से ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऐप के स्टोर में जाइए, वहां पर आपको नोट्स है वो मिल जाएंगे दोस्तों। सबसे पहले बाकी की क्लासें आपको मिलेगी प्लेलिस्ट के अंदर, वहां से आप चाहे इतिहास, चाहे भूगोल, चाहे क्लासेस करती, इन सभी की क्लासें अटेंड कर सकते हैं दोस्तों। शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहला अनुरोध मैं कभी नहीं करता हूं, आज कर रहा हूं। जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो अपने मित्र जो हमारे साथ नहीं जुड़े उनको जरूर एक बार इसकी लिंक शेयर करें और उनको बोलें कि हमारी इस क्लास पर आएँ, क्लास अटेंड करें, नोट्स पढ़ें, फायदा बहुत होगा दोस्तों। तो लाइक शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए दोस्तों। आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान के खनिज, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। देखिए खनिज से मतलब क्या होता है, पहला ही क्वेश्चन, खनिज है क्या? खनिज खनिज हम बात कर रहे हैं, खनिज खनिज तो है क्या ये खनिज? देखिए खनिज से तात्पर्य वे पदार्थ जो जमीन या चट्टानों से खोदकर निकाले जाते हैं या अयस्क तथा अयस्क वे खनिज जिनसे धातु प्राप्त की जाती है दोस्तों। तो खनिज तो वो चीज है जिनको जमीन या चट्टानों से हम खोदकर निकालते हैं, और अयस्क जिन खनिजों से धातु प्राप्त की जाती है दोस्तों। देश के खनिज क्षेत्र में राजस्थान प्रमुख राज्य होने के कारण इसे खनिजों का अजायब घर कहा जाता है दोस्तों। कारण क्या है? राजस्थान खनिज संपदा की दृष्टि से एक संपन्न राज्य है दोस्तों, और इसी वजह से खनिजों का अजायब घर राजस्थान को कहा जाता है। राजस्थान के अरावली पर्वतमाला क्षेत्र व दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग में खनिज प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है।
ये आपकी अरावली मान लेते हैं हम, ये दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग, तो यहाँ पर प्रचुर मात्रा में आपको खनिज देखने को मिलेंगे दोस्तों। राज्य में बयासी प्रकार के खनिजों के भंडार है, उनमें से वर्तमान में सत्तावन प्रकार के खनिजों का क्या हो रहा है, उत्पादन हो रहा है दोस्तों। और हमारी एग्जाम की दृष्टि से यह मान के चलिए कि पैंतीस के आसपास खनिज है, वो ही हमें पढ़ने हैं, वो ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए रहेंगे दोस्तों। आगे देखिए इसके बारे में, राजस्थान खान एवं भू विभाग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनपचास में की गई थी। राजस्थान खान एवं भू विभाग की स्थापना। खनिजों की विविधता की दृष्टि से भारत में राजस्थान का प्रथम स्थान है। खनिजों की विविधता की दृष्टि से राजस्थान भारत में प्रथम स्थान पर है दोस्तों। अब देखिए खनिजों का भंडारण की दृष्टि से राजस्थान का भारत में झारखंड के बाद दूसरा स्थान है। अगर भंडारण की हम बात करते हैं तो राजस्थान दूसरे नंबर पे आता है, पहले पे है झारखंड दोस्तों। राजस्थान में जीडीपी में खनिज का पांच प्रतिशत योगदान है दोस्तों। खनिज उत्पादन की दृष्टि से भारत में राजस्थान का तीसरा स्थान है। अब देखिए यहाँ पे विविधता में एक नंबर पे है, भंडारण में दो नंबर पे है और उत्पादन के अंदर राजस्थान तीसरे नंबर पे है। प्रथम पे झारखंड, द्वितीय स्थान पे आता है मध्य प्रदेश। हर एक क्वेश्चन, हर एक लाइन वही लाइन है आपके सामने जिससे क्वेश्चन मिल सकता है दोस्तों। खनिजों से आय की दृष्टि से भारत में राजस्थान का पांचवां स्थान है। अगर खनिजों की आय की दृष्टि से हम बात करें ना तो राजस्थान का पांचवां स्थान आता है। अब चौथा स्थान बच गया ना, तो लोहे धात्विक यानी खनिज दो प्रकार के ना, तो जो लोहे धात्विक खनिज है ना उनकी दृष्टि से भारत का चौथा स्थान है। अलोहे धात्विक खनिजों की दृष्टि से राजस्थान का प्रथम स्थान है, वो आगे देख लेंगे हम। आगे चलिए मित्रों, पेट्रोलियम उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का भारत में महाराष्ट्र बॉम्बे हाई के बाद दूसरा स्थान है। पेट्रोलियम उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान द्वितीय स्थान पे है। लोहे धात्विक खनिज की दृष्टि से राजस्थान का चौथा स्थान है भारत के अंदर, लोहे धात्विक खनिज की दृष्टि से। अलोहे धात्विक खनिज की दृष्टि से राजस्थान का भारत में प्रथम स्थान है। तो लोहे धात्विक खनिजों में चौथा आता है, अलोहे धात्विक खनिज में राजस्थान का स्थान प्रथम आता है। तो वापस देख लीजिए, अच्छा क्वेश्चन है ये। जे खनिजों की विविधता की बात करें तो राजस्थान प्रथम पे है, खनिजों के भंडारण की बात करें तो द्वितीय स्थान पर है।
खनिजों के उत्पादन की बात करें तो राजस्थान तृतीय पर है। खनिजों की आय की बात करें तो पांचवें स्थान पे है। पेट्रोलियम उत्पादन में द्वितीय स्थान पे है। लोह धात्विक खनिज में चौथे स्थान पे है और अलोह धात्विक खनिजों में प्रथम स्थान पर है दोस्तों। अप्रधान अधात्विक खनिज की दृष्टि से राजस्थान का प्रथम स्थान है। अप्रधान अधात्विक खनिज की दृष्टि से दोस्तों। राजस्थान में सीसा जस्ता, सेलेनाइट और वोलेस्टोनाइट का एकमात्र उत्पादक राज्य सीसा जस्ता, सेलेनाइट और वोलेस्टोनाइट एकमात्र उत्पादक राज्य राजस्थान है दोस्तों। इसके अलावा देखिए, देश में चांदी, कैल्साइट व जिप्सम का लगभग पूरा उत्पादन कहां पर होता है? राजस्थान के अंदर ही होता है दोस्तों। और इसके अलावा देखिए, राजस्थान देश में बोलकले, फास्फोराइट, ओकर यानी गेरू, स्टेटाइट, फेल्सपार, फायर क्ले का प्रमुख उत्पादक राज्य भी है दोस्तों। आ गया समझ में? ये नॉर्मल जानकारी। अब थोड़ी सी खनिज नीतियां आई है, उनके बारे में अध्ययन कर ले। खनिज नीति वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे की बात करें, 16 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में तत्कालीन मुख्यमंत्री भैरू सिंह शेखावत ने आधुनिक तकनीक को अपनाने, वैज्ञानिक पद्धति से खनन करने, खनिज आधारित उद्योग की स्थापना करने एवं उत्पादन से निर्यात व वृद्धि के उद्देश्य से इस खनिज नीति की घोषणा 16 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को खनिज नीति की घोषणा की गई। खनिज नीति वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे। अब देखिए खनिज नीतियां। खनिज नीतियां राज्य की प्रथम खनिज नीति 1978 में तत्कालीन मुख्यमंत्री भैरू सिंह शेखावत के काल में बनी दोस्तों। द्वितीय खनिज नीति उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर घोषित की गई, पहली उन्नीस सौ अठहत्तर, दूसरी उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर दोस्तों। आगे खनिज नीति 2011 में आएगी, नई खनिज नीति 2015 में आएगी, वो भी देख लेंगे। इससे पहले देखिए 2002 में आ जाती है मार्बल, ग्रेनाइट एवं मार्बल नीति। मार्बल व ग्रेनाइट उद्योग के समुचित विकास के उद्देश्य से प्रथम ग्रेनाइट नीति वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में, प्रथम मार्बल नीति अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में, द्वितीय ग्रेनाइट नीति जो है वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में एवं नवीनतम मार्बल एवं ग्रेनाइट नीति 8 जनवरी 2002 को घोषित की गई। यहां से भी सीधा क्वेश्चन बनकर आ सकता है, कठिन क्वेश्चन अगर बनता है तो दोस्तों। खनिज नीति 2011 में यह नीति 28 जनवरी 2011 को जारी की गई, 2011 की खनिज नीति। अब आती है नई खनिज नीति 2015 वाली दोस्तों। देखिए 2015 वाली के बारे में, तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने 4 जून 2015 को नई दिल्ली के अंदर आयोजित एम्बेसडर्स राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में राजस्थान खनिज नीति 2015 है उसको जारी की दोस्तों। आ गया समझ में? ये खनिज नीति है हमारी। अब आगे देखिए, राजस्थान के खान एवं भूविज्ञान निदेशालय ने राज्य में खनन क्षेत्र का विकास करने के लिए विजन 2020 की योजना 15 अगस्त 1999 को लागू की थी दोस्तों। विजन 2020 किस किसके द्वारा लागू की गई? खान एवं भूविज्ञान निदेशालय के द्वारा दोस्तों। ये नॉर्मल जानकारी। अब हम पढ़ेंगे खनिजों की ओर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं खनिजों के प्रकारों की। तो चलिए मित्रों, राजस्थान में पाए जाने वाले खनिजों के मुख्यतः दो प्रकार के खनिज, दो प्रकार के खनिजों में वर्गीकृत किया गया। जो भी राजस्थान में खनिज है उनको दो भागों में बांटा गया है, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज है वो अलग से दो भाग है, लोहे धात्विक खनिज, अलोहे धात्विक खनिज। लोहे धात्विक में देखिए लोहे अयस्क आ गया, मैंगनीज आ गया। अलोहे धात्विक में तांबा, सोना, सीसा, टंगस्टन, जस्ता, चांदी, एल्यूमिनियम, कैडमियम, एक एक के बारे में हमें पढ़ना है। क्वेश्चन कहां से बनेगा? अच्छा क्वेश्चन बनता है ना कि क्वेश्चन कहां से बनेगा। जैसे आपको पूछ लिया निम्न में से टंगस्टन उत्पादन क्षेत्र है या निम्न में से चांदी उत्पादक क्षेत्र नहीं है या इनमें से चांदी उत्पादक खान कौन सी है, तो यही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर और इन क्वेश्चनों का निचोड़ इस क्लास में मिल जाएगा। समझ गए आप? तो ये हो गए धात्विक खनिज आपके, जिनमें धातु आगे हम अध्ययन कर लेंगे धात्विक खनिज किसे कहते हैं, टेंशन मत लीजिए आप। बात कर लेते हैं अधात्विक खनिजों की। अधात्विक खनिजों में देखिए uranium, beryllium, thorium, lithium, lignite, petroleum, प्राकृतिक गैस, एस्बेस्टोस, अभ्रक, संगमरमर, ग्रेनाइट, वोलेस्टोनाइट, जिप्सम, रॉक फॉस्फेट, इमारती पत्थर, चूना पत्थर और माइका। ये किसमें आते हैं? अधात्विक खनिजों के अंतर्गत आते हैं। तो खनिज के दो प्रकार, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज। सबसे पहले हम बढ़ेंगे धात्विक खनिजों की ओर दोस्तों। चलिए मित्रों बात करते हैं धात्विक खनिजों की। ऐसे खनिज जिन जिनसे धातुएं प्राप्त होती है धात्विक खनिज कहलाते हैं। धातुएं प्राप्त हो, धात्विक खनिज, जिनसे धातु प्राप्त ना हो अधात्विक खनिज। सीधा सा है ये तो समझ गए होंगे आप। अब देखिए धात्विक खनिज लोहे और अलोह दोनों प्रकार के होते हैं। जैसे लोहा, मैंगनीज, सीसा, जस्ता, चांदी, तांबा, सोना, बॉक्साइट, टंगस्टन, बेरिलियम, अलग अलग है ये। तो ये दोनों प्रकार का होता है। अब हम देखिए दोनों प्रकार पढ़ेंगे, लोहे धात्विक खनिज और अलोह धात्विक खनिज, इन दोनों के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। लोहे धात्विक के अंदर देखिए लोहा आ गया, मैग्नीज आ गया, फिर अलोह धात्विक में तांबा, सीसा, जस्ता, चांदी, सोना, टंगस्टन, इनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो जब भी आप नोट्स बना रहे हैं, अगर अगर जिन साथियों ने नोट्स ऐप से नहीं ले रखे हैं, अगर नोट्स बना रहे हैं तो धात्विक और अधात्विक दो ग्राफ बनाइए और जो जो है, जैसे ये धात्विक लिख लीजिए नीचे, ये अधात्विक, ऊपर मैंने बता, एक साथ बता दिए आपको, क्योंकि सीधा क्वेश्चन ये भी तो बन सकता है, इनमें से कौन सा धात्विक खनिज है, सीधा बन सकता है, या इनमें से अलोह धात्विक खनिज कौन सा है, तो क्वेश्चन कैसे भी बनकर आ सकता है, तो हमें शॉर्ट में बनाने नोट्स। अब चलिए हम सबसे पहले लोहे धात्विक खनिजों की ओर बढ़ते हैं। लोहे धात्विक खनिज और लोहे धात्विक खनिज जिनमें पहला आता है लोहे अयस्क। दोस्तों ऐसे अयस्क जिनमें लोहे ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है, लोहे अयस्क, ऐसे अयस्क जिनमें लोहे ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है। पृथ्वी के भूगर्भ में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला धात्विक अयस्क लोह अयस्क है। पृथ्वी का जो भूगर्भ है ना, इसके अंदर सर्वाधिक मात्रा में अगर कोई धात्विक खनिज है तो वो आपका लोह अयस्क है दोस्तों। भारत में लोह अयस्क कुडप्पा व धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अंदर पाया जाता है दोस्तों। राजस्थान में धारवाड़ क्रम की चट्टानों में अरावली पर्वतीय प्रदेश में लोह अयस्क पाया जाता है। अरावली पर्वतीय प्रदेश है, इसके अंदर जो धारवाड़ युग की या क्रम की जो चट्टानें हैं वहां पर लोह अयस्क मिलता है दोस्तों। अब हम बात कर रहे हैं लोहे की यहाँ पे, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं लोहे अयस्क के प्रकारों की। चार प्रकार है लोहे अयस्क के, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट और सिडेराइट। चार प्रकार का होता है, चार प्रकार का होता है ना लोहा। तो सबसे पहले आपके सामने लोहे का जो प्रकार आया वो आया मैग्नेटाइट दोस्तों, मैग्नेटाइट। भारत में मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडार है वो कर्नाटक में, यानी बेहतर प्रतिशत लोहे है वो कर्नाटक से निकलता है। राजस्थान में तो सिर्फ छह प्रतिशत भंडार ही लोहे के पाए जाते हैं, हैं दोस्तों। किसके? मैग्नेटाइट के दोस्तों, ध्यान रखना यहाँ पे। मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट है ना, ये सर्वश्रेष्ठ किस्म का लोहा अयस्क होता है, किंतु भारत में कम पाया जाता है। है बहुत अच्छा ये मैग्नेटाइट, लेकिन भारत में बहुत कम पाया जाता है, और जो पाया जाता है उसमें से बेहतर प्रतिशत कहां पर है? सिर्फ कर्नाटका के अंदर है दोस्तों। मैग्नेटा-, मैग्नेटाइट है ना, इसको काला लोहा भी कहा जाता है। मैग्नेटाइट को क्या कहा जाता है? काला लोहा भी कहते हैं। इसमें लोहा अयस्क की मात्रा बहत्तर प्रतिशत होती है और बहत्तर प्रतिशत ही कर्नाटक में पाया जाता है ये।
राजस्थान में मैग्नेटाइट मैग्नेटाइट जो किस्म है ये भीलवाड़ा व सीकर जिले में पाई जाती है। भीलवाड़ा और सीकर जिले में आपको मैग्नेटाइट किस्म का लोहा है वो देखने को मिलेगा दोस्तों। आ गया ना, पूरनबेड़ा, भीलवाड़ा में जगह है पूरनबेड़ा, वहां पर दोस्तों, समझ गए। ये पहला प्रकार। दूसरा जो लोहे का प्रकार आता है वो आता है हेमेटाइट। जो हेमेटाइट है ना, इसमें 60 से 70 प्रतिशत तक लोहा अयस्क पाया जाता है। हेमेटाइट में 60 से 70 प्रतिशत तक लोहा अयस्क पाया जाता है दोस्तों। भारत में हेमेटाइट के सर्वाधिक भंडार कहां पर है? राजस्थान में है दोस्तों, जबकि मैग्नेटाइट के सर्वाधिक भंडार कर्नाटक में है। राजस्थान में हेमेटाइट प्रकार का लोहा जयपुर, दौसा और अलवर इन क्षेत्रों के अंदर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। ये भी अच्छा क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है दोस्तों। जयपुर, दौसा और अलवर, जयपुर, दौसा और अलवर के अंदर ये देखने को आपको मिलेगा। ये लाल गेरुआ रंग का लोहा अयस्क है, लाल या गेरुआ रंग का हेमेटाइट होता है दोस्तों। राजस्थान तथा भारत में सर्वाधिक हेमेटाइट प्रकार का लोहा अयस्क पाया जाता है। चाहे राजस्थान की बात कर लें चाहे भारत की बात कर लें, हेमेटाइट लोहा भारत में ही या राजस्थान में सर्वाधिक पाया जाता है दोस्तों। तीसरा जो लोहा इसका प्रकार है वो है लिमोनाइट दोस्तों। देखिए लिमोनाइट के बारे में, इसे जलयोजित लोहा भी कहते हैं। जो लिमोनाइट है ना, इसको जलयोजित लोहा कहा जाता है दोस्तों। और इसमें 40 से पच सॉरी 45 से 50 प्रतिशत तक लोहा अयस्क पाया जाता है। मैग्नेटाइट में था बेहतर प्रतिशत लोहा, हेमेटाइट में था 60 से 70, लिमोनाइट में 45 से 50 प्रतिशत लोहा अयस्क दोस्तों। ये निम्न कोटि का लोहा अयस्क होता है। लिमोनाइट व सिडेराइट का कोई आर्थिक महत्व भी नहीं होता है दोस्तों। और चौथा प्रकार है सिडेराइट। यह अत्यंत ही निम्न कोटि का लोहा अयस्क होता है। इसमें 45 प्रतिशत से कम लोहा अयस्क पाया जाता है और ये भूरा लोहा होता है, यानी इसका रंग कैसा होता है? भूरा होता है दोस्तों। ये चार प्रकार का लोहा आपके सामने। अब जो हम बात करेंगे कि राजस्थान में लोहा अयस्क कहां पर पाया जाता है, करें बात दोस्तों। चलिए मित्रों, राजस्थान में लोहा अयस्क उत्पादक क्षेत्र। पहली बात, राजस्थान में सर्वाधिक हेमेटाइट प्रकार का जो लोहा अयस्क है यह पाया जाता है। राजस्थान में सर्वाधिक कौन सा अयस्क पाया जाता है लोहे का? हेमेटाइट दोस्तों। अब देखिए, जयपुर का है मोरिजा बानोला क्षेत्र, जयपुर का है मोरिजा बानोला क्षेत्र दोस्तों, समझे आप यहाँ पे, जयपुर का मोरिजा बानोला क्षेत्र।
हेमेटाइट सर्वाधिक यहां पर दोस्तों। अब देखिए मोरिजा बानोला यहां पर सर्वाधिक लोहा अयस्क उत्पादक क्षेत्र है ये जयपुर का मोरिजा बानोला, हेमेटाइट किस्म का लोहा दोस्तों, सर्वाधिक लोहे उस लोहा अयस्क उत्पादक क्षेत्र है ये। राज्य में लोहा अयस्क उत्पादक क्षेत्र देखिए नीमला रायसेला दौसा में, डाबला संताना झुंझुनू में, नाथरा की पाल व थूर हुंडेर उदयपुर में, पूरनबेनेडा भीलवाड़ा के अंदर है दोस्तों। इसके अलावा देखिए लोहा अयस्क है ना, नीम का थाना में भी पाया जाता है, नीम का थाना सीकर वहां पर भी पाया जाता है। इंपॉर्टेंट चीज है ये आपके लिए और अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे मिल सकता है। अब एक क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक लोहा अयस्क के भंडार है कहां पर? सर्वाधिक जो लोहा अयस्क के भंडार है ना वो यहां पर है, नाथरा की पाल और थूर हुंडेर उदयपुर के अंदर, यहां पर सर्वाधिक भंडार है, समझ गए। जबकि सर्वाधिक उत्पादन हो रहा है वो मोरिजा बानोला से हो रहा है दोस्तों। आ गया समझ में यहाँ पे। यह था हमारा धात्विक खनिज के अंदर लोहा। पहला हो गया दोस्तों आपका लोहा धात्विक खनिज में लोहा अयस्क। दूसरा लोहा धात्विक जो है हमारा लोहा धात्विक खनिज में आता है मैंगनीज दोस्तों। देखिए मैंगनीज के बारे में, मैंगनीज लोहा धात्विक खनिज है जो धारवाड़ क्रम की चट्टान अरावली पर्वतीय प्रदेश में पाया जाता है। जहां पर लोहा है उसी क्रम की चट्टानों में यह पाया जाता है दोस्तों। मैंगनीज का जो मुख्य अयस्क है वो है पायरोलूसाइट, पायरोलूसाइट दोस्तों, जो कि राजस्थान में मुख्यतः बांसवाड़ा में पाया जाता है। जो राजस्थान में कहां पर? बांसवाड़ा के अंदर मिलता है। ये पायरोलूसाइट है ना, ये बांसवाड़ा में पाया जाता है दोस्तों। मैंगनीज को जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स कहा जाता है क्योंकि ये भारत में औद्योगिक इकाइयों की क्या है, आधारशिला है दोस्तों। अब देखिए मैंगनीज के बारे में आगे, इस्पात निर्माण, रासायनिक उद्योग तथा सूखे सेल में मैंगनीज प्रयुक्त होता है। ये मैंगनीज का क्या है, प्रयोग है दोस्तों। राजस्थान में मैंगनीज प्राप्ति के प्रमुख स्थान कौन कौन से हैं? लिलवाना, तलवाड़ा, तिमोरिया, कालाखूंटा, कोसाला, घाटिया। ये तो है बांसवाड़ा के अंदर। कहां पर है? बांसवाड़ा के अंदर। नगेड़िया है राजसमंद में, छोटी सार, बड़ी सार, रामोसन, स्वरूपपुरा है उदयपुर के अंदर दोस्तों। समझ गए। देखिए पहली बात, बांसवाड़ा में सर्वाधिक भंडारण, बांसवाड़ा में क्या है, सर्वाधिक भंडारण है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये बन सकता है।
यह हो गया हमारा मैग्नीज। लोहा धात्विक खनिज दो ही थे, लोहा अयस्क व मैग्नीज। आगे हम बढ़ते हैं तो हमारे आगे आता है अलोह धात्विक खनिज। अलोह धात्विक खनिज दोस्तों, जिनमें लोहा ऑक्साइड की मात्रा क्या होती है, कम होती है, वो चीजें दोस्तों। और उनमें सबसे पहला आता है वो आता है तांबा, ताम्र धातु दोस्तों। मानव द्वारा प्रयुक्त सबसे पहली धातु है वो है आपका तांबा दोस्तों, जिसे कॉपर पायराइटिज भी कहते हैं दोस्तों। ये अधिकतर आग्नेय व कायांतरित चट्टानों की नसों में पाया जाता है। आग्नेय और कायांतरित चट्टानें उनकी नसों के अंदर तांबा पाया जाता है दोस्तों। तांबे का रंग कैसा होता है? लाल भूरा होता है तथा आग्नेय अवसादी कायांतरित चट्टानों से प्राप्त इसको किया जाता है। तांबा लचीला होता है, विद्युत का उत्तम सुचालक होने के कारण विद्युत उपकरणों में अत्यधिक उपयोगी है। वो क्या है आपका? तांबा है दोस्तों। विद्युत उपकरणों के अंदर अत्यधिक उपयोगी होता है तांबा दोस्तों। अब देखिए अगली चीज, और यहां से आपकी क्वेश्चन बनेगा, राजस्थान में तांबा प्राप्ति स्थल। राजस्थान में तांबा प्राप्ति स्थल, राजस्थान में तांबा उत्पादक क्षेत्र। देखिए खेतड़ी सिंगाना है झुंझुनू के अंदर, खेतड़ी सिंगाना है झुंझुनू के अंदर दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन। खोदरीबा है अलवर में, बीदासर है चूरू में, पूर्वनेड़ा है भीलवाड़ा में, जहां पर लोहा भी निकलता है पूर्वनेड़ा में। मीरा का नागल क्षेत्र, बने वालों की ढानी, नाथा की नागल, ये कहां पर है आपके सीकर के अंदर। बने वालों की ढाणी, मीरा का नांगल और नाथा की नांगल सीकर जिले के अंदर दोस्तों। सलुम्बर उदयपुर के अंदर, सलुम्बर उदयपुर के अंदर दोस्तों। भीम रेलमगरा है राजसमंद के अंदर, भीम रेलमगरा दोस्तों। और जयपुर में है नीम का थाना, यहां से क्या प्राप्त किया जाता है? यहां से क्या प्राप्त किया जाता है? तांबा। अब देखिए एक चीज और बता दूं आपको, यहां पर हम देख रहे हैं ना एक चीज, अलवर, अलवर में खोदरीबा के साथ थानागाजी है, थानागाजी से भी तांबा प्राप्त किया जाता है, थानागाजी से भी तांबा प्राप्त किया जाता है दोस्तों, याद रखना है आपको। यह हो गया हमारा तांबा। एलो है धात्विक खनिजों में दो नंबर पे आपके जो आएगा वो है सीसा दोस्तों। कौन सा है? सीसा। सीसा जस्ता को जुड़वा खनिज भी कहा जाता है। कभी आपको ऐसा नाम सुनाई देगा कि सीसा निकल रहा है, जस्ता निकल रहा है, सीसा जस्ता है यहाँ पे, यही सुनते हैं ना हम, तो ये क्या है? जुड़वा खनिज है दोस्तों। और राजस्थान का सीसा जस्ता उत्पादन में क्या है? एकाधिकार। समझ गए?
अब देखिए, सीसा का अयस्क है गैलेना व पायरोटाइट, ये सीसे के क्या है, अयस्क है दोस्तों। बात तो जस्ते के अयस्कों की भी करें ना, तो जस्ते के अयस्क देखिए कैलेमिन, जिंकाइट व विलेमाइट। तो ये सीसे और जस्ते, यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। इनमें से सीसा का, सीसा का अयस्क नहीं है, समझे आप, या इनमें से सीसे का अयस्क है। अब दे दिया गैलेना, कैलेमिन, जिंकाइट व विलेमाइट, कौन सा है जो सीसे का अयस्क है, तो ये भी आपको याद रखनी है। जस्ता गलाने पर उप उत्पादक कैडमियम तथा कोबाल्ट के रूप में प्राप्त होते हैं। अगर जस्ते को आप गलाएंगे तो इसके कैडमियम और कोबाल्ट के रूप में यह प्राप्त होगा दोस्तों। एक इंपॉर्टेंट चीज, सीसा व जस्ता के साथ सामान्यतः चांदी भी मिलती है। चांदी अगली चीज है हमारी, तो सीसा व जस्ता के साथ इसको भी प्राप्त किया जाता है दोस्तों। अब देखिए मित्रों, सीसा जस्ता ये नॉर्मल जानकारी, यहां से देखिए, सीसा जस्ता व चांदी की विश्व की सबसे पुरानी खान जावर की खान, सीसा जस्ता चांदी की सबसे पुरानी खान जावर की खान उदयपुर में है दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। अब देखिए, जावर खान में चौदहवीं शताब्दी में मेवाड़ के महाराणा लाखा के शासनकाल में खनन कार्य प्रारंभ हो गया था, चौदहवीं शताब्दी के अंदर दोस्तों, समझ गए, छह सौ सात सौ साल पहले। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड भारत की सबसे बड़ी सीसा जस्ता चांदी का खनन करने वाली कंपनी है। तो सीधा आ गया कि भारत की सबसे बड़ी कंपनी जो सीसा जस्ता चांदी का खनन करती है वो है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड दोस्तों। उदयपुर से 10 किलोमीटर दूर देबारी में निजी क्षेत्र में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का कारखाना स्थापित किया गया है। तो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का कारखाना कहां पर है? देबारी के अंदर। चित्तौड़गढ़ के चंदेरिया में एशिया का सबसे बड़ा सुपर जिंक स्मेल्टर संयंत्र, सुपर जिंक स्मेल्टर संयंत्र ब्रिटेन की सहायता से 2005 में स्थापित किया गया। अब देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट चीज यहां पर देखिए, जो एक तो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, एक सुपर जिंक स्मेल्टर संयंत्र, ये दोनों संयंत्र वेदांता समूह के अंतर्गत निजी क्षेत्र में क्या है, स्थापित है दोस्तों। और जस्ते के शोधन से उप उत्पाद के रूप में सुपर फास्फेट व केडियम प्राप्त होता है दोस्तों। सुपर फास्फेट जस्ते का शोधन उप उत्पाद शोधन करते हैं तब दोस्तों। अब देखिए सीसा जस्ता की खाने या प्राप्ति स्थलों के बारे में।
रामपुरा आगुचा है भीलवाड़ा के अंदर, रामपुरा आगुचा भीलवाड़ा। राजपुरा दरीबा राजसमंद, देबारी जावर खान यह है उदयपुर में। सीसा जस्ता के साथ चांदी भी आपके देवारी है, राजावर है, यहाँ से प्राप्त होती है दोस्तों। चौथ का बरवड़ा सवाई माधोपुर, गुड़ा किशोरीदास क्षेत्र अलवर, सिंदेसर खुर्द खान और रेलमगरा है राजसमंद के अंदर। यहां से ये खाने हैं, खाने हैं जहां पर सीसा जस्ता चांदी इनसे प्राप्त की जाती है दोस्त। आ गया समझ में आपको? यह था आपका सीसा जस्ता। अब बात कर लेते हैं चांदी की दोस्तों। राजस्थान में सामान्यतः सीसा जस्ता के साथ मिश्रित धातु के रूप में चांदी पाई जाती है। सीसा जस्ता के साथ आपको चांदी जरूर प्राप्त होगी दोस्तों। और उदयपुर में जावर खान से चौदहवीं शताब्दी में राणा लाखा के समय से चांदी की खान है वो प्राप्त हुई थी, खनन कार्य शुरू हुआ था। चांदी के भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से भारत में प्रथम स्थान पे है हमारा राजस्थान राज्य दोस्तों, भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से दोस्तों। अब देखिए सिंदेसर खुर्द खान रेलमगरा राजसमंद में चांदी का उत्पादन अधिक मात्रा में हो रहा है। जावर खान है ना, उससे अधिक मात्रा में सिंदेसर खुर्द खान रेलमगरा राजसमंद है वहां से हो रहा है दोस्तों। आगे चलिए मित्रों, राजसमंद के सॉरी राजस्थान के उदयपुर जिले के जावर में, भीलवाड़ा के रामपुरा आगुचा में सीसा जस्ता के साथ चांदी भी निकाली जाती है। चांदी का उपयोग क्या, आभूषण, सिक्के, सजावटी वस्तुएं, इनका निर्माण किया जाता है चांदी से। तो ये हो गई आपकी चांदी दोस्तों। अगली और इंपोर्टेंट अलोह अयस्क है। अलोह धात्विक जो खनिज है उसमें आ रहा है सोना, स्वर्ण भंडार। देखिए सर्वप्रथम राजस्थान में स्वर्ण भंडारों की खोज ऑस्ट्रेलियाई कंपनी इंडो गोल्ड ने की दोस्तों। बहुत ही अच्छा, बहुत ही इंपोर्टेंट, बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है। राजस्थान में स्वर्ण भंडारों की खोज करने वाली कंपनी कहां की थी? ऑस्ट्रेलिया। कौन सी? इंडोक गोल्ड दोस्त, समझ गए। सोना सबसे कम क्रियाशील धातु में आता है, ये किसी साथ क्रिया नहीं करता है, इसके कारण ये प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में मिल जाता है, वरना तो प्रकृति गहराई पे यह किसी धातु के साथ क्रिया कर सकता है, लेकिन ये बहुत ही कम क्रियाशील होता है। तथा यह अत्यंत लचीला होने के कारण इसमें तांबे की अशुद्धि मिलाई जाती है, जिससे यह क्या हो जाए, थोड़ा सा कठोर हो जाए दोस्तों। आपने सुना होगा चौबीस कैरेट का सोना होता है वो आकार नहीं लेता, फिर उसको बाईस कैरेट में बदला जाता है, जिससे वो क्या ले ले, आकार दोस्तों।
स्वर्ण का कोई भी अयस्क नहीं होता, सोने का कोई अयस्क नहीं होता है दोस्तों। सोना कहां से प्राप्त होता है? आनंदपुर भुकिया, जगतपुर भुकिया, तिमरान माता, ये तो है बांसवाड़ा में, खेड़ा राजपुरा है उदयपुर में, पादरा की पाल है डूंगरपुर में। यहां से सोना प्राप्त किया जाता है दोस्तों। यह हो गया आपका सोना, स्वर्ण भंडार। पांचवा जो हमारा एलोए धात्विक खनिज आ रहा है वो आ रहा है टंगस्टन दोस्तों। देखिए टंगस्टन के बारे में, टंगस्टन कठोर व उच्च गलनांक वाली धातु है। कठोर होता है और बहुत अधिक ताप चाहिए, बहुत ही अधिक ताप, तब ये गलता है दोस्तों। ये मुख्यतः विद्युत बल्बों के तंतु, आजकल तो एलईडी बल्ब आ गए हैं, इससे पहले जो बल्ब चलते थे ना उनके अंदर जो तंतु बना हुआ होता था उसमें टंगस्टन होता था, यानी फिलामेंट जो बना होता था। अस्त्र शस्त्रों तथा युद्ध के टैंक बनाने में प्रयुक्त किया जाता है दोस्तों। इसका जो प्रमुख अयस्क है ना वो है वुल्फ्रेमाइट। वुल्फ्रेमाइट टंगस्टन का अयस्क वुल्फ्रेमाइट है दोस्तों। इसके अतिरिक्त अक्सरे, रेडियो, टेलीविजन के उपकरण बनाने, रंगाई छपाई उद्योग में भी टंगस्टन का जो उपयोग है वो किया जाता है दोस्तों। अब देखिए बात कर लेते हैं टंगस्टन प्राप्ति स्थलों की। टंगस्टन प्राप्ति स्थल डेगाना नागौर, नानाकरा पाली, वालदा आबू और रेवदर है सिरोही के अंदर। डेगाना है नागौर में, बहुत बड़ी खान है यहाँ पे, तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। खान है खानदेश नाम की, बहुत बड़ी खान है, एकमात्र खान है जहां से अभी टंगस्टन उत्पादन हो रहा है दोस्तों। नानाकरा पाली में, वालदा आबू और रेवदर है सिरोही के अंदर। टंगस्टन की डेगाना खान को हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड को दिया गया था, लेकिन वर्तमान के अंदर ये क्या है, उत्पादन इसका बंद है। डेगाना स्थित खानदेश एकमात्र खान है जहां अभी टंगस्टन का उत्पादन हो रहा है। डेगाना में खानदेश, डेगाना नागौर में दोस्तों, वहां पर, वहां से टंगस्टन का उत्पादन हो रहा है दोस्तों। अगला हमारा एलोए धात्विक खनिज आता है, वो आता है एल्यूमिनियम दोस्तों, बॉक्साइट। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का एक अयस्क होता है, एल्यूमिनियम का ही अयस्क है बॉक्साइट। एल्यूमिनियम उद्योग में प्रमुख स्रोत क्या होता है? बॉक्साइट। एल्यूमिनियम उद्योग में प्रमुख स्रोत बॉक्साइट होता है। राजस्थान में इसके कुछ भंडार बारा के मोजल, माजोला, सहरोल व शाहबाद तहसील में पाए गए हैं। एल्यूमिनियम के भंडार बारा में माजोला, सहरोल व शाहबाद तहसील के अंदर पाए जाते हैं दोस्तों। यह हो गए हमारे अलोह धात्विक खनिज। अब बचते हैं हमारे आणविक खनिज। तीसरे हमारे कौन से आ गए हैं? आणविक खनिज दोस्तों। लोहे धात्विक खनिज, अलोह धात्विक खनिज और आणविक खनिज अणु के द्वारा क्रिया करके ऊर्जा उत्पन्न करें।
तो देखिए, रेडियो सक्रिय खनिज जिनका सामरिक दृष्टि, ऊर्जा उत्पादन आदि के संदर्भ में उपयोग किया जाता है, वो होते हैं आणविक खनिज। और इनमें पहला है हमारा यूरेनियम दोस्तों। यूरेनियम को क्या कहते हैं? Metal of good hope, metal of good hope दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये आपके लिए और अच्छा क्वेश्चन यहां से आपको देखने को भी मिल सकता है। यूरेनियम क्या कहा जाता है इसको? मेटल ऑफ गुड होप, समझे आप? मेटल ऑफ गुड लोप नहीं, ये होप है, ये थोड़ी सी ध्यान रखना। पिच ब्लेड यूरेनियम का अयस्क है, तो ये पिच ब्लेड क्या है? यूरेनियम का अयस्क होता है दोस्तों। राजस्थान में उत्पादन क्षेत्र उमरा क्षेत्र उदयपुर में, खंडेला रोहिला क्षेत्र सीकर में, बुणास जहाजपुरा क्षेत्र भीलवाड़ा में, डूंगरपुर व बांसवाड़ा में भी थोड़ा थोड़ा उत्पादन यूरेनियम का होता है। वर्तमान में सीकर के अंदर भी इसका क्षेत्र मिला है दोस्तों, खंडेला रोहिला क्षेत्र के अंदर, और वर्तमान में चर्चा में भी है यूरेनियम, तो इसका ध्यान में आपको रखना है दोस्तों। दूसरा आणविक खनिज हमारा आता है, वो आता है थोरियम दोस्तों। देखिए थोरियम के बारे में, राजस्थान में थोरियम मोनोजाइट प्रकार का निकाला जाता है। ये अयस्क है थोरियम का मोनोजाइट, ये राजस्थान के अंदर पाया जाता है। राजस्थान में थोरियम के भंडार थार के मरुस्थल के अंदर पाए जाते हैं। देखिए प्रमुख उत्पादक क्षेत्र में भद्रावन, पाली, जैसलमेर, बाड़मेर, तो ये क्षेत्र कहाँ पे आ गया? थार के मरुस्थल में, वहां पर से थोरियम है, इसको निकाला जाता है दोस्तों। तो थोरियम मोनोजाइट प्रकार का राजस्थान में मिलता है और भद्रावन पाली यहाँ पर मुख्य खान है। जैसलमेर बाड़मेर में भी थोरियम की क्या है, खाने है दोस्तों। आगे हम तीसरे आणविक खनिज की ओर बढ़ते हैं तो आता है बेरिलियम दोस्तों। ये एक षटकोणीय आकृति का खनिज है बेरिलियम। बेरिलियम क्या होता है? षटकोणीय आकृति का खनिज होता है दोस्तों। बेरिलियम एल्यूमिनियम का सिलिकेट है। बेरिलियम एल्यूमिनियम का क्या है? सिलिकेट। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए दोस्तों, याद रख लेना अभी आपके लिए। भारत में बेरिलियम का सर्वाधिक भंडारण की दृष्टि से राजस्थान का प्रथम स्थान है। भारत में अगर बेरिलियम के भंडारण की अगर हम बात करते हैं तो राजस्थान का कौन सा स्थान इसमें आता है दोस्तों? कौन सा स्थान आता है? कौन सा स्थान आता है? प्रथम स्थान। राज्य में प्रमुख उत्पादक क्षेत्र में देखिए बेरिलियम में, बेरिलियम है गुजरवाड़ा जयपुर, बांदर सिंदरी अजमेर, शिकारबाड़ी सिलेका गवाड़ा, चंपागुड़ा उदयपुर, शिवसती व तिलोली टोंक में, सागवाड़ पादेरी डूंगरपुर में। तो यह स्क्रीनशॉट ले लें, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये आपके लिए, बेरिलियम उत्पादक क्षेत्र दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन यहाँ से भी आपको मिल सकता है एग्जाम के अंदर देखने को, तो थोड़ा इसको ध्यान से आपको देखना है। अगला आणविक खनिज आता है, वो आता है लिथियम दोस्तों।
और राजस्थान में राजगढ़ क्षेत्र अजमेर, राजगढ़ क्षेत्र अजमेर से निकाला जाता है लिथियम, और राजस्थान में नगण्य मात्रा के अंदर लिथियम है ये प्राप्त किया जाता है दोस्तों। ये हो गए हमारे धात्विक खनिज। एक नंबर पे थे धात्विक खनिज, दो नंबर पे जो हमारे खनिज आएंगे वो आएंगे अधात्विक खनिज दोस्तों। किन्हें कहते हैं? जिन खनिजों में धातु की मात्रा नहीं पाई जाती उन्हें अधात्विक खनिज कहते हैं। और राजस्थान अधात्विक खनिजों की दृष्टि से क्या है? समृद्ध राज्य है दोस्तों, अधात्विक खनिजों की दृष्टि से। यहाँ अनेक प्रकार के अधात्विक खनिज पाए जाते हैं जिन्हें विभिन्न श्रेणियों में विभक्त किया गया। अब देखिए अधात्विक खनिजों में बहुमूल्य पत्थर जिनमें तांबड़ा, पन्ना, हीरा और अकीक आता है। रासायनिक उर्वरक खनिज है जिसमें जिप्सम, पाइराइट, रॉक फास्फेट और पोटास आता है। ईंधन खनिज के अंदर कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ और प्राकृतिक गैस आती है। और अन्य अधात्विक खनिज है जिनका हम आगे बात करेंगे, वो कौन-कौन से हैं उनके बारे में भी हम संपूर्ण चर्चा है जो इस क्लास के अंदर कर लेंगे दोस्तों। एक एक चीज यहां से आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी दोस्तों। अभी हमारी क्लास जारी है मित्रों और क्लास जारी भी रहेगी क्योंकि हमें संपूर्ण तैयारी करके ही आगे बढ़ना है दोस्तों। आज की जो क्लास है अभी और चलने वाली है। आज की क्लास के अंदर थोड़ा सा अध्ययन और कर लेते हैं जिससे आगे जब हम अध्ययन करेंगे तो हमें अगली क्लास है वो थोड़ी छोटी मिले दोस्तों। तो सबसे पहले हम चलते हैं बहुमूल्य पत्थर की ओर दोस्तों। और बहुमूल्य पत्थर के अंदर पहले आएगा तांबड़ा, जिसको फिरोजा भी कहते हैं, जिसको रक्तमणि भी कहते हैं, जिसको गार्नेट के नाम से भी जाना जाता है। किसको? तांबड़ा को दोस्तों। लोहे ऑक्साइड यानी फेरस ऑक्साइड के कारण इसका रंग कैसा होता है? लाल होता है। तांबड़ा, इसमें लोहा ऑक्साइड पाया जाता है, फेरस ऑक्साइड पाया जाता है, जिसकी वजह से ये लाल रंग का होता है दोस्तों। इस खनिज में राजस्थान का तांबड़ा उत्पादन में राजस्थान का क्या है? एकाधिकार है दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके लिए। राजस्थान में उत्पादन कहां पर होता है? राजमहल, कुशालपुर, कल्याण खान, जनकपुरा, ये तो है टोंक में, खरखारी और सरवाड़ क्षेत्र है अजमेर। यहां से तांबड़ा, फिरोजा, रक्तमणि, गार्नेट इसका उत्पादन है जो किया जाता है दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके लिए ये बन सकता है दोस्तों। दो नंबर पे हमारा जो आता है वो आता है पन्ना दोस्तों, बहुमूल्य पत्थर के अंदर, जिसे हरी अग्नि या ग्रीन फायर कहा जाता है। हरी अग्नि या ग्रीन फायर पन्ना को कहा जाता है दोस्तों। लोहे सल्फाइड, फेरस सल्फाइड के कारण इसका रंग कैसा होता है? हरा होता है। लोहे सल्फाइड के कारण हरा रंग होता है दोस्तों इसका, जबकि लोहे ऑक्साइड के कारण तांबड़ा का रंग कैसा? लाल रंग होता है। एशिया की सबसे बड़ी पन्ना मंडी कहां पर है? जयपुर में स्थित है। अब देखिए, काला गुमान क्षेत्र राजसमंद से बुआनी यानी मुहामी राजगढ़ अजमेर तक 221 किलोमीटर की पन्ना जमाव पेटी की खोज 1943 में माइंस मैनेजमेंट कंपनी इंग्लैंड ने की थी दोस्तों। कहां से लेकर कहां तक है ये? राजसमंद का क्षेत्र है काला गुमान और अजमेर का राजगढ़ क्षेत्र में आता है मुहामी, वहां तक दोस्तों। यह है पन्ना। तीन नंबर पे जो हमारा बहुमूल्य पत्थर आता है, बहुमूल्य पत्थर, वो आता है दोस्तों हीरा दोस्तों। और वर्तमान में केसरपुरा प्रतापगढ़ में हीरे के भंडार पाए जाते हैं। कहां पर, कहां पर पाए जाते हैं दोस्तों? अच्छा क्वेश्चन है ये आपके लिए, केसरपुरा प्रतापगढ़ में। हाल ही में बाड़मेर के मालानी रायोलाइट क्रम की चट्टानों में हीरे के भंडारों की खोज की गई है दोस्तों। और चौथा बहुमूल्य पत्थर अकीक, गोमेद या सुलेमानी पत्थर, कहां पर? अजमेर के अंदर दोस्तों। राजस्थान में इसके भंडार कोटा, झालावाड़, बारा, बूंदी, चित्तौड़गढ़ आदि जिलों के अंदर है दोस्तों। और आज की क्लास को रोकते हैं यहीं पर। आगे की क्लास में रासायनिक उर्वरक खनिज, ईंधन खनिज और अन्य धात्विक खनिज जिनमें 20-25 रहेंगे उनकी हम चर्चा करेंगे दोस्तों। सबसे पहला कमेंट आपका होना चाहिए क्लास आपको कैसी लगी। दूसरा कमेंट ये कि अभी तक आपने नोट्स प्राप्त किए हैं या नहीं, तो ये पर जाकर नोट्स प्राप्त कर लीजिए। कोई भी राय आप लेना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं तो यहां पर इंस्टाग्राम आईडी दी गई है जहां पर जाकर आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।